यह देखिए हो लिए स्पेसल मावा गुजिया बनके त्यार हो गई है तो अगर आप कोई मेरे रैस्पी पसंद आई हो तो फ्लीज में चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर आप में चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें साथ में बेल आइकन है अज हम बनाएंगे गुजिया तो चके लिए देख्ये हमने ये काजु बदाम और यह पिस्ता लिया तो अदो कोई भी ले सकती जो भी आपको पसंद हो यह जो खोया है इसको में पहले से बूबवश करके कीजिए खोया गरम होता है तो इसмент क세तsite कर दिखी तुस्हार ने मिला सकते हैं इसको पहले गार भूर्ण के रख लिए है तो सरसे पहले मेदे में मौयय लाइंगे इह देखे मेदा हमने ले लिया एक बड़े इस लिया तश्ली में थोड़ा-थोड़ा ची वी का मौय लगाएंगे तो हम थोड़ा-थोड़ा पहले डालेंगे एक अच्छा साथ यह दिखिए हमने इसका अच्छा मोयन लगा लिए तो समझें हम्हारा हो चुका है तो हम थोड़ा-थोड़ा सा पाई डालके इसका लो ट्यार करेंगे गिला बिल्गुल नहीं रहें इसको तो फोड़ा फोड़ा पाई डालेंगे अच्छा सा डो तेयार करेंगे यह रिखी आटा चैसे गूत गया है और एक्दम कड़ा हमने गूता है तो इसको हम कीचन टावल से गीला करके हमने किचन टावल अच्छा करके अच्छा को धुद्देंगे और हम यह काजू वादाम है तो इसको हम भूनेंगे तो किचन टावल हमने इसलिए ढग दिया ताकि यह सूखे नहीं आटाई जल्दी सूख जाता है यह दिखिए घी गरम होगे दिसमें हम यह बादाम और कार्जु दाल को इनको हल्का सा रोस्ट करेंगे अधर दर दरा सा इसको कर लिया है और पिस्ता ह हमने ना इसको रोस्ट किया यह दो हमने इसको इकट किया है तब हमिक्स करेंगे तरे कि हमने बड़ा सा व्हल लिया है एक ह़ी यहों देखें और अच्छे से मिक्स हो गया है आए तुप को मैं रखेंगे अब बुचिय बनाने टियारी करेंगे तो इसमें अधिर प्लेवर बहुत अच्छा आता है उसमें खुजबू बहुत अच्छी आती है तो इलाईचे पॉर्डर की रैस्पी मैंने अपने चैनल पर शेयर भी की है कि इसे हम कैसे घर पर बना सकती है तो अब चाहें तुस्से भी एक बाद देख सकते हैं तो इसको हम रख दे र छोटी छोटी पतली पूरियां हमें इसकी बेल नहीं है तो हम छोटी इस टाइप से हम दो काट लेंगे और इसको हम ढग देंगे इसको गोल या उससे करने के कोई जोग नहीं है क्योंकि अभी हम जब इसकी गुज्या की कटिंग करेंगे तो यह अपने आप से गोल हो जाएगा कि यह दूम थेक्सटे हम पूरियां यह बेल लेंगे पतली-पतली से त्रक लेंगे अधिए हमने पूरियां भेल लेंगे तो इनकों धग का हिए रखेंगे तो इसको हम एक एक उठाएंगे और यह हम खोड़ा लेंगे, इसको हम बीच में रखेंगे, किनारी नहीं रखेंगे, और हलका हम यह चारो तरफ से पानी लगा देंगे, आप चाहें तो बेशन भी मैदा घोल करके रख सकती है, उसको भी लगा सकती है, तो पानी से भी अच्छे चिपक जाता है, इसको हम यह बगएंगे, और साइट से हमें अच्छे से दबा देना है, इस टाइप से, इस टाइप से हमें गुजिया बना लेनी पहले, इसको बगएंगे, इस टाइप से, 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 इस टाइप तो इसको हम गुजिया इसमें बीच में यू रखेंगे देखिए और यह दबा देंगे तो अब कर देंगे अब यह दिखिए यह दिजाइन बन गए यह इसको ढ़क के रखेंगे और देखिए दूसरा पर हम दिखा रहे हैं इस टाइट से एक यह इस टाइट से चम्मच आता है तो इसको पीछे से कट करने के लिए भी बना हुआ है तो से हम यह साइट से कर रहेंगे अगुमाते रहेंगे इसको इस टाइप से भी हम बना सकती है किसे कई भी डिजाइन बन सकती है तो आप जिसे इसाब से चाहिए उसे इसाब से बना सकते हैं आप समने बना लिए गुजियां कर देंगे तो डिजाइन भी बन जाएगी अच्छे से हमें बिल्कुल कॉर्णा पर करना है बीच में बिल्कुल भी नहीं करना है उन्हां गुजियां फूर चकती है तो इस साइट से भी हम अरका कर देंगे यह दिखिए एक डिजाइन यह बन गई है यह दिखिए है यह गी गरम हो चुका है यह बहुत गरम नहीं है करने करेंगे एक बार में हम तीन से चारी गुजिया डालेंगे इसको मीडियम फ्लेम पे फ्लाइब करेंगे नहीं तो यह हाई फ्लेम पे उपासे तो पक जाएगा अंदर कच्चर आ जाएगा यह दिखिए तो यह हम फूली फूली गुजिया देखे निकाल ले रहे हैं तो यह हमने नैपकेन पेपल लिया तो उस पर हम निकालेंगे और हम दूसरी भी सीम फ्राइब करेंगे यह देखिए हो लिए स्पेसल मावा गुजिया बनके त्यार हो गई है तो अगर आप कोई मेरे रैस्पी पसंद आई हो तो फ्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करना न भूलें चाथ में बेल आइकन ज रूशे